तो टिक्या चाट बनाने के लिए मैंने मटर लिए थोड़े से इसे मैंने 5 गंटे पानी में भीगों के रखा था अब मैं इसे कुकल में दो सिटी आने तक बॉयल कर लूँगी कि दो सिटी हो गया हमार मटर अच्छी तर बॉयल दो चुका हम इसे गैस से उतार देंगे अब हम एक कडाई लेंगे इसमें थोड़ा सा ओयल डालेंगे अब हम इसमें डालेंगे दो चाट दाने जीरा और हल्का सा गदा मुने देंगे अब हम इस पर एट करेंगे एक कटी भी प्याज इसे हम हल्का सा लाल हुने तक भूण लेंगे अब हम इसमे डालेंगे दो चमच अब्जक लेशन और हरी मेच का पेट इसे भी मची तरब भूण लेंगे इसके बाद हम इसमें एड करेंगे एक छोटी चमच खल्दी इस सब को मिक्स करके हम अच्छी तरब भूल लेंगे हम इसमें ज्यादा मसाले एड नहीं करता है क्योंकि हमारी टिकिया चाट में उपर से काफी सारी चटनी या और मसाले पढ़ेंगे इस लिए इसे मैंने कि इसमें डालूंगे अपने टेस्ट के तरब नमक अपने नमक टेस्ट के अकोडिंग डाले जाना डाले और अब मैं इसे अच्छी तरब मिक्स कर दोंगी और ये हमारी टिकिया चाट के लिए मतल की ग्रेवी बन के रेडी हो चुकी है अब मैं इसे गयास को बन कर दूंगी अब मैं अपनी टिक्किया के तयारी करूंगी अब आने के लिए सबसे पहले मैंने लिया एक बाउल और इसमें अभी मैं मैंने पांचे उबलेवी आलो लिए है इसे मैं अच्छी तरह इसे ग्रेट कर लूंगी जिससे हमारे आलो में एक भी गोटलिया नारा है अब मैं इसमें डालोंगे एक कटिवी प्याज और इसमें डालोंगे मैं अपने टेस्ट के कोडिंग नमक को खुत है इसके बाद में इसमें इसकी बातर के लिए मैं इसमें फोरा स junior करूंगे करूंगी किक्लोंगी सब्सक्ष्ञ आं अप पिश्में प्रेट्प असे ब्रेट करण सकते हैं अब Meter ब्रेट करस्क मैं इसे कॉंच्छ डाल के इसकी टिक्या अब रगाऊंगे अर्द अपने आलो अच्छी तरग कर लिया है अब में अन्हें हाथ में लगाऊंगे इलका सहल इसी लृक्त अच्छाजी और छोटे इसी घूलेदी बनाऊंगी आप म钱 कि यां ऑन बनाकर रेटी करूंगी अभन पर को Carnival볶स्प मेह देखिए मैंने आपने साय टिकिए बनाकर रेडी कर ली है अब मैं इसे टाइग करूँगी ये मने लिए एक पैन मैं इसे अच्छे से कर लोंगी अब मैं एकिए करके इस पर टिक्या को फ्राइ करूंगी इसे हमें डीप फ्राइन करना है सेलो फ्राइ करना है इसे दीरे दीरे पलट पलट के हमेसे फ्राइ करेंगे अब आज को मीडियम रखेंगे ताकि अच्छी तरह प्राइ हो जाए यह देखिए हम इसे पलट पलट के लाल होने तक अच्छी तरह सेलो फ्राइ कर लेंगे अब हम अपने चाट के प्लेटिंग करेंगे हम अभी दो डिक्या को लेंगे इसे ऐसे हातों से दबा देंगे यह हम डबल चाट बना रहे है जैस हम थेले पठे खाते है इसके ऊपर हम अपने जो मतल का ग्रेवी बना का तावो डालेंगे इसे अच्छी तरह टीक्या को कवर कर देंगे अब मैं इसके उपर डालूँगी ठोईसी हेमली की मीटी चट्मी की इसके बार मैं इसके उपर डालूँगी मिली, करी चट्मी इसमें यहाया से इसा बनाया है अब मैं इसके उपर कुछ कदू का स्कीय हुए डालूंगी गाजर, थोड़े से कदू का स्कीय हुए बीट, उसके बाद मैं इसके उपर डालूंगी थोड़ी सी कटीवी प्याज, इसके बिना तो हमार चाट बिलकुल अधूरा है, और थोड़ी सी हरा धनिया, फिर इसके वापस से इमनी की मिठी चटनी डालूंगी तिर एक बार हारी चटनी मैंने मटर में अधिक मसालों को नहीं डालाना क्योंकि चटनीयों से चाट का फ्लेवर काफी अच्छा हो जाता है इसके उपर में थोड़ा सा चाट मसाला डाल दूंगी अब मैं इसके उपर मैंने यह फेटी भी दही लिए इसे अलका सा एक दू चमल डाल दूंगी अब मेरी फाइनल प्लेटिंग सबसे उपर यह छोटी वाली से होती है ना मैं इसे डाल दूंगी और यह देखिए यह हमारा स्ट्रीट स्ट्राइल टिकिया चार्ट बन के बिल्कुल रडी हो गया है और यह खाने में बहुत ही स्वाधिस्ट खट्टा मिठ्था तीखा लगता है इसे आप एक बर अपने घर पर बना कर ज़रूर ट्राइक करें और अगर आपको हमारा करना बेलकुल ना बूले